Hello students, this is Rahul and you are watching Genius World. तो यार आज का वीडियो ना बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आपका जो एक डाउट रहता है कि सर हम मोल्स से Atoms में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर एटम से मोल्स में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। आज इस वीडियो में आपको दोनों चीज़ें बताऊंगा, बहुत अच्छे से बताऊंगा, आपको एकदम समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लीजिए। ये वो लास्ट सेकंड है जहाँ पर आप ये कर, इस बात में कंफ्यूज होते थे कि भैया हमें कन्वर्ट करना नहीं आता। अब से आप हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकोगे जिसमें भी आपको मोल से एटम में कन्वर्ट करना है या फिर एटम से मोल में कन्वर्ट करना है। वीडियो शॉर्ट रहने वाला है, बने रहिए मेरे साथ। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ना देखो, मुझे बेसिक से बताना पड़ेगा, तो शुरू में अपन को एक मिनट में आपको समझाता हूँ कि मोल्स क्या होता है, बाकी जिन्हें पता है थोड़ा सा वीडियो स्किप कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों आपको समझना पड़ेगा कि मोल्स का मतलब क्या होता है। देखो जैसे मान के चलो आप अगर कभी केले खरीदने गए हो तो आपको पता है अपन केले काय में देते हैं, किलो में, लीटर में, दर्जन में। <laughs> डोजन में केले दिए जाते हैं ना। तो बताइए मुझे, एक दर्जन से अपन इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वन डोजन बोलते हैं। तो वन डोजन में कितने बनाना आएंगे या फिर कितने केले आएंगे बताइए। One dozen is equal to होता है ट्वेल्व बनाना, मतलब कि ट्वेल्व केले के। इसका मतलब आप अगर ट्वेल्व बनाना लाएँ तो आप कितने दर्जन केले लाए हैं, आप वन डोजन केले लाए हैं। तो मुझे बताइए क्या मैं सिर्फ बनाने के लिए डोजन यूज़ कर सकता हूँ? ऐसा तो नहीं है, मैं डोजन तो सभी के लिए यूज़ कर सकता हूँ। भाई जो भी चीज़ें बारह हैं गिनती में, अपन उनके लिए क्या यूज़ कर सकते हैं, डोजन यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही ना Atoms बहुत छोटे छोटे होते हैं, Atoms इतने छोटे छोटे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। अगर मैं इस कागज़ का एक ज़रा सा टुकड़ा निकालूँ ना तो उसमें भी अरबों Atoms प्रेजेंट होंगे। तो अब इतने सारे Atoms को अपन कैसे बता सकते हैं यार, तो उसके लिए ना अपन को ऐसी क्वांटिटी चाहिए थी, तो हमने निकाला मोल्स। अब मोल का मतलब क्या होता है ज़रा यहाँ पर ध्यान दीजिए। जैसे मान के चलिए मैंने आपसे कहा कि वन मोल जो होता है, one mole is equal to होता है six point zero two three into ten power twenty three के। आप कंफ्यूज मत होइए, कहीं कहीं पर यहाँ टू भी लिखा रहता है, उससे कोई टेंशन नहीं है, बहुत माइनर क्वांटिटी है, फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वन मोल में कितने Atoms होते हैं, six point zero two three into ten power twenty three होते हैं। इसे अपन एवोगाद्रो नंबर भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे अपन, एवोगाद्रो नंबर भी इसे कहा जाता है, है ना। तो ध्यान रखिएगा वन मोल में इतने Atoms प्रेजेंट होते हैं। और इसी नंबर को ना हम कभी-कभी ऐसे भी ले सकते हैं कि six point zero two two into ten power twenty three. क्या होता है ना कि देखो ये नंबर ना इसका अप्रॉक्सीमेशन ही बहुत लंबा नंबर है, तो उसका अपन ने अप्रॉक्सीमेशन करके इतना कर दिया। तो बेसिकली हम इन दोनों में से ये वाला ज़्यादा यूज़ करेंगे, है ना। तो ध्यान रखिएगा वन मोल में इतने Atoms प्रेजेंट होते हैं, आप दोनों यूज़ कर सकते हो, लेकिन I guess ये वाला ज़्यादा बेहतर है, I suggest कि ये वाला ज़्यादा आपको यूज़ करना है। तो आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि भाई वन मोल्स में इतने Atoms प्रेजेंट होते हैं, ये आपको इतना याद रखना पड़ेगा। इसे अपन क्या बोलते हैं, एवोगाद्रो नंबर बोलते हैं, और इसे अपन एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं। आगे देखिए, अब बात करते हैं हम कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं, तो बहुत ईजी है। अब भाई वन मोल में पता चलेगा है। सपोज करो मैं आपसे बोलता हूँ हमारे पास टू मोल्स कोई सब्सटेंस है, टू मोल्स कोई सब्सटेंस है एक्स, हमें नहीं पता उसका नाम क्या है, कुछ भी यहाँ पर हो सकता है। देखो जैसे कि डोजन में सिर्फ केले नहीं, हर चीज़ गिनी जा सकती है, वैसे ही मोल भी क्वांटिटी है, तो अपन कुछ भी मोल्स में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारे पास टू मोल्स एक्स है, पता लगाओ कितने एटम प्रेजेंट है, बहुत ईजी है। मुझे बताओ वन मोल्स में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, six point zero two two into ten power twenty three. कितने मोल्स के लिए कैलकुलेट करना है, टू मोल्स के लिए, तो मल्टीप्लाई कर दो टू से। अब ध्यान से देखना, हमें इस नंबर को बिल्कुल टच नहीं करना है, तो यहाँ पर ये रहेगा ten point twenty ten power twenty three, और आप इसमें मल्टीप्लाई कर दो, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, जीरो का जीरो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब एक बात और ध्यान रखो, ये जो लिखा हुआ है ये साइंटिफिक नोटेशन, इस टाइप के जो नंबर होते हैं ना साइंटिफिक नोटेशन बोलते हैं। तो इसमें एक रूल होता है कि आपको सिर्फ वन वाले नंबर के बाद ही पॉइंट पॉइंट लगाना है। तो अपन को डेसिमल को ना लेफ्ट हैंड साइड मूव करना है। तो जब भी आप decimal left hand side move करते हो तो टेन की जो पावर रेज होती है वो एक प्लस होती है, और अगर आप इसे यहाँ मूव करते हो तो टेन की रेज पावर जो होती है वो माइनस मूव होती है। लेफ्ट में प्लस, राइट में माइनस। तो अपन इसे कितना लिख सकते हैं, one point two zero double four into ten power twenty four atoms यहाँ पर प्रेजेंट हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया कि हम मोल्स Atoms में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये सीखते हैं कि अगर हमें Atoms to moles में कन्वर्ट करना है तो उसे हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखो अब जैसे मान के चलो उनने आपको बोल दिया कि आपके पास यहाँ पर आ, हमारे पास eighteen point zero double six into ten power twenty three atoms यहाँ पर प्रेजेंट है। कितने Atoms प्रेजेंट है? इतने Atoms हमारे पास प्रेजेंट है। यही ऐसे भी लिखा सकता है one point eight zero double six into ten power twenty four. और आपसे पूछ लिया बताओ मोल्स कितने हैं, तो कुछ नहीं करना, आप मुझे बताइए मोल्स में वन मोल्स में कितने एटम होते हैं। तो हमारे क्वेश्चन में देखो वन मोल्स में कितने एटम होते हैं, तो पहले क्वेश्चन के लिए ऊपर नोट कर लेते हैं one point eight zero double six into ten power twenty four. और बताइए वन मोल्स में कितने एटम है, वन मोल्स में एटम होते हैं six point zero double two into ten power twenty three. तो अब देखिए हम इसे कैंसिल कर देंगे, यहाँ टेन पावर ट्वेंटी थ्री, यहाँ ten power twenty four, twenty three से ट्वेंटी थ्री कैंसिल हो जाएगा, बस टेन की पावर रेज्ड वन बचेगा। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये थ्री टाइम में एग्जैक्ट कैंसिल हो रहा है, तो इसे अपन थ्री टाइम में कैंसिल कर देंगे, थ्री टाइम में नहीं जीरो पॉइंट थ्री टाइम में, क्योंकि यहाँ सिक्स और यहाँ वन पॉइंट एट है, तो ये जीरो पॉइंट थ्री बार में कैंसिल हो जाएगा। तो कितना हो गया जीरो पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर वन, या फिर इसे अपन टेन लिख सकते हैं। और अब फाइनली इसका आंसर कितना जाएगा, थ्री मोल्स प्रेजेंट है। मैंने नंबर्स ऐसे लिए तो जो आसानी से कैंसिल हो जाएं और वीडियो थोड़ा लंबा ना बने। तो I hope कि आपको पूरी तरह क्लियर हो गया होगा कि हम Moles to atoms और Atoms to moles कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये जानना है कि अपन गिवन वेट से मोल्स कैसे निकाल सकते हैं, तो उसके लिए मैंने इस चैनल पे एक शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ है, आप इसे जाकर देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ जाइए हमारी इसी सेना में। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।